Hello friends, I am Sarvesh and today I will teach you Numeric Analysis. What is Numeric Analysis? Numeric Analysis is the study of algorithm that uses numerical approximation for the problems of mathematical analysis. और अब मैं आपको इसके अंदर एक formula बढ़ाने जारों लेगरांगे method जो interpolation के अंदर आता है आप इसे note कर सकते हैं लेगरांगे जारों लेगरांगे जारों सकते हैं इसका formula बढ़ा है formula इसका yx is equal to l0 x y0 plus l0 l1 x y1 plus l2 x y2 dot or dot ln x by n y0 यहाँ पर function की value है first function second function and third function yn function तक यहाँ पर value आएगी अब यहाँ पर l0 x की value calculate करते हैं देखिए l0 x की value क्या होती है अभी क्याँ पर आपना यहाँ ओ। तब ? कर दो कर देखे यहां पर मैं एक्स की वेल्यों में गिवन होगी अगर नहीं जो गर देखे यहां गर यहां गर देखे फोर्ड़नों एक्स केत रहें आप सब्सक्राइड यहांट xn इसी दे हमारा L1 x निक लेड़ा x minus x0 x minus x2 x minus x3 x minus xn x0 x1 minus x0 x1 minus x2 x1 minus x 1 minus x3 x1 minus xn आपसे नोट कर सकते हैं अब मैं आपको एक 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 एक्जाम्पल कराता हूँ जिससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी एक्जाम्पल है दो लेके हैं, ताक्च Cannon's काईब too, to mechanysis- यड़ account यड़àyर अपसे देए, लेक्रिटे. लेके हैं, आपके एक्शों काईब एक्टे. लेक्शों के लेक्डा.ियआ। एक्स बराबर 2.5 फ्रॉम दा फॉलोईंग डेटा अब यहाँ पर हमें वैल्यू दे रखे हैं एक्स और याई की वैल्यू हमें गिवन है 0-6 0.5 minus 1.875 1.5 0.375 3.0 and 0 देखें यहाँ पर यह y0, y1, y2 and y3 हो जाएंगे और यहाँ पर यह हो जाएंगे x0, x1, x2 and x3 इसे आप मोड कर लीजें अब कहा रहा है compute up compute up to 4 places of decimal हमें 4 decimal तक रिजट 100 करना है ठीक है अब हम इसे श्टार्ट करते है हमारे पास पॉर्मूला का answer है इसका मारे पास पॉर्मूला था yx yx बराबर अब हम सबको calculate कर लेते हैं और सोलिशन दिखालते हैं फर्स्ट हम l0 x की l0 x को calculate करते हैं x- x1 x- x2 x- x3 और नीचे हमारा हो जाएगा इनोरेटर में x0- x1 x0- x2 x0- x3 ठीक है अब value put कर देते हैं value अगर हमें x की value दिवी है ठीक है हमें value इसकी दिवी है value कितनी दिवी है x की value हमें 2.5 given end ठीक है लगा दिवी है 2.5 माइनस x1 की value कितनी है 0 x2 भी value कितनी है x- x2 भी value है माली 0.5 और x यहापर 2.5 कर लीजिए 2.5 माइनस 3.0 और यहापर क्या हो जाएगा 0 माइनस 0.5 0 माइनस 0.1.5 और 0 माइनस 3.0 अब हम इसे solve कर लेते हैं देचे solve करने पर क्या होता है यहापर आएगा 2.5 माइनस 0 2.5 इंटू 2.5 माइनस 0.5 आजाएगा हमारा 2 इंटू 2.5 माइनस 3.0 आजाएगा हमारा माइनस का 0.5 और नीचे हमारा आजाएगा माइनस का 0.5 इंटू माइनस का 1.5 इंटू माइनस का 3 0.0 अब इसे हम calculate करेंगे तो हमारी value आएगी 0.4444 क्योंकि उसमें कहा है मैं इसे question में 4 decimal places ता करना है इसे आप note कर सकते हैं इसी तरह हम L1 x निकलते हैं बाकी साथ सेम रहेगा यहां पर नीचे चेंज कर देंगे denominator में x न माइनस s 0 बाकी साथ सेम रहेगा value पूट कर दीजें x1 माइनस x0 x0 x1 माइनस x1 माइनस अब देगे 2.5 माइनस x0 की value हमारी given है 0 x की value 2.5 माइनस देखते हैं यहां पर देखते हैं यहां पर आएगा 2.5 x 2.5 माइनस 1.5 माइनस 3 माइनस 0.5 कैसा आएगा वो भी माइनस 2.5 इसे जब हम calculate करेंगे इसे जब हम calculate करेंगे तो हमारा wizard आएगा माइनस का 1 इसे आप load कर सकते हैं किसी तरह हम l2x calculate करते हैं किसी तरह हम l3x calculate करते हैं मैं यहां पर फिल change करता हूं x- x0 x- सब्सक्राइब वी में दारी का एक साराइब निस्टीत गारन वाण मीं महां दे first ट्ट टारी को जाएगा आ én यहें विए डिकन सारा कि नो-बिकन देंगे न सबास्ताइब और यहां पर भी चेंज हो एगा X2-X3 बाती सब सेम रहेगा value put कर देखे हम फिर से 2.5 minus 0 2.5 minus 0.5 2.5 minus 3.0 नीचे हमारी क्या हो जाएगी हमारी value हो जाएगी 2. value हमें दे रखी इसकी value हम देख रहते हैं इसकी value में 1.5 दे रखी है 1.5 minus 0.5 1.5 minus X1 की value हमारी है sorry यहां पर X0 की value 0 है और 1.5 minus 0.5 1.5 minus 3.0 2.5 minus 0 2.5 2.5 minus 0.5 2 and 2.5 minus 3 is equal to minus 0.5 and denomator पर देखे है 1.5 minus 0 1.5 1.5 minus 0.5 is equal to 1 1.5 minus 3 minus 1.5 और इसकी value हमारी आईडी 1.111 इसे आप note कर ले अब इसी तरह हम L3X की value को calculate करते हैं यहां पर मैं change करता हूँ आप लोग इसे change ना करें अपनी इसे आप ही ने और value पूट करते X की value में given है 2.5 minus X0 की value 0 X की value माई 2.5 minus X1 की value 0.5 X की value 2.5 minus X2 की value हमेद दिये 1.5 X3 की value मारी 3.0 minus X0 की value 0 दिये X3 की value मारी 3.0 minus X1 की value 0.5 X3 की value हमेद 3.0 and X2 की value 1.5 2.5 minus 0 2.5 into 2.5 minus 0.5 into 2 into 2.5 minus 1.5 1 3.0 minus 0 3 3.0 minus 0.5 into 2.5 3.0 minus 1.5 into 1.5 इसे यह हम calculate करेंगे तो हमारी value ID 0.444 आप इसे note कर सकते हैं अब हम इसे value को formula में put कर देंगे by x x की value हमें 2.50 है तो हम यहां पे 2.5 value इसे में रख लेते हैं l0 x की value हमारी क्या आई है हम चेक कर लेते हैं l0 x की value आई है 0.444 और by 0 by 0 मतलब first function की value first function की value हमारी है minus 3 6 plus plus l1 x की value हम देख लेते हमारी क्या आई है l1 x की value हमारी minus 1 i x minus 1 को bracket में रख लेते हैं minus 1 into function की value है minus 1.875 plus l2 की value हमारी क्या आई है l2 की value हमारी 1.111 into function की value है into function की value है 0.375 plus l3 की value l3 x की value l3 x की value हमारी 0.444 into function की value हमारी last function की value है 0 तो सीधी सिवात है लिए हमारा terms पूरा 0 हो जागा और हमारा answer आएगा हमारा answer आएगा minus 0.3744 आप इसे note कर लीजे अगर आपको मेरी वीडियो बहुत पसंद आयो तो आप इसे like करें और subscribe कीजिए thank you की प्रीं